दोस्तों, वज़न कम करने के लिए आप कितने जतन करते हैं, लेकिन फिर भी आपका वेट कम नहीं होता है और आप परेशान हो जाते हैं। दरअसल वज़न आपके खाने पीने पर निर्भर करता है और आप क्या और कैसे खाते हैं ये बहुत मायने रखता है। आज हम आपको जल्दी से वज़न कम करने के लिए कुछ टिप्स देने जा रहे हैं जो कि बहुत ही आसान है। तो चलिए बिना पैसे खर्च किए जल्दी से वज़न घटाने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं ऐसा नुस्खा जिसे सुन के आप कहेंगे कि हाँ यार, ये मैंने पहले क्यों नहीं किया। तो आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा channel weight loss guide subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और नई वीडियोस की अपडेट्स पाते रहने के लिए बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, पुराने समय से ही घरेलू चीज़ों का औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है, ये तो आप सभी जानते हैं, और उन्हीं में से एक है दालचीनी। ये हमारी सेहत के लिए बेहद फायदेमंद है। इससे आपके वजन और पेट की चर्बी को कम किया जा सकता है। अगर हम रिसर्चर्स की माने तो इससे डाइजेशन में भी सुधार होता है और कोलेस्ट्रॉल को भी ये कम कर देता है। तो अब आपको मैं ये बताती हूँ कि किस किस तरह से आप दालचीनी का सेवन करके अपने वज़न को कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले वज़न कम करने के लिए आप dalchini ki chai का सेवन कर सकते हैं। चाय हम सबको पसंद होती है और अगर वज़न घटाने का लाभ आपको चाहिए तो वज़न कम करने के लिए dalchini ki chai बेहतर ऑप्शन है आपके पास। इसे बनाने के लिए आपको पानी में दालचीनी की स्टिक को उबालना है, फिर बिना शक्कर डाले इस पानी को पी जाना है। चाहें तो आप इसकी जगह शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद डालने से इसका टेस्ट आपको अच्छा लगेगा। इसके अलावा अगर आप दालचीनी और शहद का पानी भी बना सकते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके लिए क्या करना है, आपको दालचीनी का पाउडर लेना है, उबले हुए पानी का एक ग्लास लेना है और उसमें दालचीनी पाउडर डाल लेना है और उसके साथ ही आधा चम्मच इसमें आप शहद को भी मिला लें। इस पानी को दिन में दो बार पिएं, सोने से पहले और सुबह खाली पेट। शहद में हजारों गुण होते हैं। शहद आपके मेटाबॉलिज्म को ठीक रखने में मदद करता है, इससे आपको एनर्जी मिलती है और वजन इससे कम हो जाता है। शहद ही एकमात्र ऐसा मीठा है जो आपके शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है। इसके अलावा शहद कोलेस्ट्रॉल को ज्यादा बनने नहीं देता है। इससे आप एक्टिव रहते हैं और जितना आप एक्टिव रहेंगे उतनी ही कैलोरी आप बर्न करेंगे और इससे आपका वजन कंट्रोल में रहेगा। वजन कम करने के लिए दालचीनी और नींबू का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दालचीनी और नींबू का ड्रिंक आप बना सकते हैं, जिसके लिए आपको गुनगुने पानी में दालचीनी पाउडर और नींबू का रस मिला लेना है। इसे दिन में दो बार पीना है। अगर आप इस तरह से दालचीनी को अपनी लाइफस्टाइल का हिस्सा बना लेंगे तो आपको खुद ब खुद बदलाव नजर आने लग जाएंगे।
दालचीनी के आपको मैं ये बता दूं कि और भी बहुत सारे फायदे होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है दालचीनी। एंटीऑक्सीडेंट्स से हमारे शरीर में इम्यूनिटी बढ़ती है, जो कि कई रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाती है। दालचीनी एंटीऑक्सीडेंट बढ़ाने का एक नेचुरल रिसोर्स है। आप खाने में दालचीनी का इस्तेमाल ज़रूर करें। और मैं ये भी आपको बता दूं कि एक्सपेरिमेंट्स में ये बताया गया है कि दालचीनी में ईथर और मेथनॉल के अर्क होते हैं। बाकी के मसालों की तुलना में दालचीनी सबसे शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है। ये इंसुलिन में सुधार करने में भी काफ़ी कारगर है। बढ़ता हुआ वजन और इंसुलिन का सीधा कनेक्शन है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये सब चीज़ें मैं क्यों बता रही हूँ, बात तो हम Weight loss की कर रहे हैं ना। तो बढ़ता हुआ वजन और इंसुलिन का सीधा कनेक्शन है। जब शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है तो कोलेस्ट्रॉल जमा होने लग जाता है, जिससे शरीर का वजन बढ़ना लाजमी है। ऐसे में एकमात्र सहारा जो आपके पास बचता है वो है इंसुलिन। आप दालचीनी के प्रयोग से इस समस्या से निजात पा सकते हैं, क्योंकि इसमें मौजूद पॉलीफेनॉल्स आपकी मदद करते हैं। इससे आपका वजन भी घटेगा और इंसुलिन में सुधार भी हो जाएगा। साथ ही साथ ये दर्द को भी कम करता है। भारतीय व्यंजन में दालचीनी के किरदार की व्याख्या आप कर ही नहीं सकते हैं कि ये कहाँ तक आपके लिए लाभकारी है। इसकी खुशबू किसी को भी आकर्षित कर सकती है। आपको ये भी बता दूं कि दालचीनी शरीर में संक्रमण जो आपके हो जाते हैं उससे भी लड़ती है। दालचीनी का सेवन सिर दर्द और कई तरह के दर्द को कम करने के लिए किया जा सकता है। यहाँ तक कि गठिया के दर्द को भी दालचीनी कम कर देता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन सही तरीके से रहता है। और किस-किस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं ये भी मैं आपको बता रही हूँ। तो एक और आपको इसमें नुस्खा मैं आपको बताने वाली हूँ जो है दालचीनी के स्टिक साबुत चबाने में आपको दिक्कत हो सकती है, इसलिए आपके पास एक और ऑप्शन है। आप अपना वजन कम करने के लिए दालचीनी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसके अलावा बारीक पिसा हुआ दालचीनी खाना पकाने में, बेक करने में या हर्बल चाय बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। दालचीनी पाउडर यानी कि cinnamon पाउडर बाजार में आसानी से मिल जाता है आपको, या फिर आप इसे घर में भी पीस सकते हैं। फिलहाल बात वजन कम करने की हम कर रहे हैं तो आपको एक विशेष पाउडर बनाने की ज़रूरत होती है। इसके लिए आपको दालचीनी स्टिक और ब्राउन शुगर की ज़रूरत होगी। एक गर्म पानी में दालचीनी के स्टिक्स डाल लें और उसे भून लें। ठंडा करने के बाद ब्राउन शुगर के साथ एक ग्राइंडर में आप इन दोनों ही चीज़ों का पाउडर बना लें। आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और इस पाउडर को दिन में दो बार खाने से आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके साथ ही जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, किसी चीज़ से अगर आपको फ़ायदा है तो इसके एक्स्ट्रा सेवन से नुकसान भी हो जाता है। तो दालचीनी का उपयोग करते समय आपको क्या सावधानियां बरतनी है, अब मैं आपको ये बताती हूँ।
दालचीनी से बने ड्रिंक हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। लेकिन आपको यहाँ इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है कि इसके ओवरडोज के दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं। वज़न घटाने के लिए दालचीनी का उपयोग करते समय खास सावधानी रखने की भी ज़रूरत है। कभी-कभी क्या होता है कि वज़न कम करने की होड़ में लोग इसकी सही खुराक को समझ ही नहीं पाते हैं और बीमार हो जाते हैं। उन्हें डाइजेशन में परेशानी हो जाती है, खून से शुगर के लेवल का कम होना भी शुरू हो जाता है, खून बेहद पतला होना जैसी गंभीर बीमारियां भी उनको घेर सकती हैं अगर आप इसका अधिक सेवन करते हैं तो। दालचीनी निश्चित रूप से आपके वजन को घटाने में मदद करती है, लेकिन इसका सेवन का सही तरीका और सही मात्रा के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। दालचीनी की सही खुराक के साथ एक्सरसाइज, कम कैलोरी का संतुलित भोजन आपको बेहतर रिजल्ट्स देते हैं। अगर आप भी दालचीनी के सेवन की शुरुआत करना चाहते हैं और आप पुरानी हेल्थ से जुड़ी समस्या से ग्रस्त हैं या फिर आप गर्भवती हैं, प्रेग्नेंट हैं, तो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लीजिएगा, उसके बाद ही आप ये नुस्खा शुरू कीजिएगा। तो आप कब से ये आसान तरीका वजन घटाने के लिए अपनाने वाले हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही साथ ऐसे ही हेल्थ वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।